मिश्रा का आप देख रहे हैं द डिबेट और आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस के और ज्यादा बढ़ते हुए कहर की। UTTAR PRADESH में सभी रिकॉर्ड ध्वस्त हो रहे हैं। तकरीबन चौंतीस हजार नए केस कोरोना वायरस के फिर से आज मिले हैं। यह डेटा एक से दो दिन पुराना हो सकता है, लेकिन आज जो जारी हुआ है उसके मुताबिक तकरीबन चौंतीस हजार नए केस, वो भी तब जब UTTAR PRADESH में आरटीपीसीआर की जांचें सीमित मात्रा में हो रही हों, प्राइवेट लेबोरेटरीज में जांच लगभग बंद हो, उसके बावजूद UTTAR PRADESH में पॉजिटिविटी का ये रेट ये बताता है कि ये संक्रमण कितना घातक, कितना खतरनाक, कितना संक्रामक और किस कदर जानलेवा है। शायद ही कोई जनपद UTTAR PRADESH का बचा हो जहां यह संक्रमण गांव खलिहान से लेकर शहरों तक न पहुंच गया हो। हर जगह हाहाकार मचा हुआ है। इस वायरस ने UTTAR PRADESH को घुटनों पर ला दिया है। सरकारी आंकड़े ये बताते हैं कि आज एक सौ सत्तासी मौतें हुई हैं, लेकिन कानपुर, लखनऊ, उन्नाव, प्रयागराज, वाराणसी अकेले इनके शमशान घाटों पर सैकड़ों लाशें जली हैं। यानी जो मर रहे हैं उनको आंकड़े भी गिनती होगी, इसकी गारंटी नहीं है। तमाम लोग बिना टेस्ट के मर गए, तमाम लोग जो आंकड़ों में दर्ज नहीं हुए उनकी मृत्यु हो गई, तमाम वो लोग जो मर रहे हैं और रिकॉर्ड में नहीं है उनकी गिनती नहीं हो पाई है। कल्पना कीजिए इस तरह की मौत की, ऐसी भयावहता की। यह एक बेहद संक्रामक, घातक, जानलेवा बीमारी है जो लगातार फैल रही है और इसके रोकथाम के सभी उपाय लगभग फेल हो चुके हैं। ना हमने कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की, ना हमने अर्ली डिटेक्शन किया, ना हमने लोगों को इलाज दिया। इस कदर हालात खराब हैं लखनऊ और दूसरे शहरों में कि ना तो टेस्टिंग हो रही है, ना बेड्स अवेलेबल हैं, ना आईसीयू बेड्स हैं। लोग अस्पताल के बाहर मर रहे हैं, एम्बुलेंस में मर रहे हैं। चीफ मेडिकल अफसर की अनुमति के बिना कोई भी कोविड मरीज अस्पताल भर्ती सीधे नहीं हो सकता। शायद ही दुनिया के किसी मुल्क में आपने ऐसा सुना हो कि मरीज को भर्ती होने के लिए परमिशन चाहिए। इससे बड़ी त्रासदी और विपदा क्या हो सकती है? और सीएमओ परमिशन देगा या नहीं देगा ये उसके विवेक पर निर्भर करता है। पहले तो आपका टेस्ट नहीं करेंगे, बीमार है तो भर्ती नहीं करेंगे, और भर्ती हो गए तो अब एक नई समस्या आ गई है UTTAR PRADESH के भीतर, ऑक्सीजन नहीं है। खासतौर पर प्राइवेट कोविड हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन की भयानक किल्लत है। गाजियाबाद से लेकर गोरखपुर और बांदा से लेकर बहराइच, लखनऊ तक प्राइवेट कोविड हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन है ही नहीं, और अगर है भी तो एक घंटे या दो घंटे के बैकअप पे चल रहे हैं।
लखनऊ के कई अस्पतालों को अपने आईसीयू पेशेंट्स डिस्चार्ज करके दूसरे अस्पतालों को भेजने पड़े। क्यों? क्योंकि उनके यहां ऑक्सीजन नहीं है। लोग कोरोना से कम मर रहे हैं, ऑक्सीजन से मर रहे हैं, ऑक्सीजन न होने से मौतें हो रही हैं। यह एक नई समस्या आ गई है आज। पिछले दो दिनों से जिस प्रकार ऑक्सीजन की किल्लत UTTAR PRADESH के विभिन्न शहरों और अस्पतालों में है, यह एक त्रासदी है। यह एक व्यवस्था के फेल होने का जीता जागता उदाहरण है और यह बताता है कि तीन सौ पंचानवे दिन की हमारी तैयारी फेल हो गई है। मैं फिर दोहराना चाहता हूं, लोग कोरोना से कम, ऑक्सीजन न होने की वजह से ज्यादा मर रहे हैं। सरकार डेटा नहीं देती, मीडिया को अस्पताल जाने नहीं दिया जाता, सरकार में कोई बात करने को तैयार नहीं है कि इतनी मौतें कैसे हो रही हैं। ये शमशान घाट पे जो लाशें जलाने की कतारें हैं, ये कौन लोग हैं? ये हमारे अपने लोग हैं, ये हमारे भाई बहन हैं, ये हमारे दोस्त हैं, ये हमारे रिश्तेदार हैं, ये हमारे अपने प्रदेश के निवासी हैं, ये हमारे अपने देश के नागरिक हैं जिनकी मौतें हो रही हैं। एक अदद सांस के लिए लोग तड़प तड़प कर मर रहे हैं, चीख चीख कर मर रहे हैं, गुहार लगा रहे हैं, पुकार लगा रहे हैं, कोई सुनने वाला नहीं। ऑक्सीजन की कमी के चलते हाहाकार मचा हुआ है। लोग रो रहे हैं अस्पतालों के बाहर, अपने प्रियजनों की जान बचाने के लिए गिड़गिड़ा रहे हैं। सरकारों के सामने, मीडिया के सामने, जनता के सामने, जुडिशरी के सामने, प्रशासन के सामने कोई नहीं सुनने वाला। न कोई फोन उठा रहा है, न कोई मिल रहा है। लोग बेहाल परेशान हैं। एक एक किलोमीटर लंबी लाइनें लगी हैं शमशान घाट पे लाशों को फूकने के लिए। हर आती हुई लाश हर मिनट राख में तब्दील हो रही है और उनकी गिनती नहीं है। कोई समाज इतना पीड़ा में हो, उसकी पीड़ा के साथ क्या हम अपने को जोड़ भी नहीं सकते हैं? क्या एक समाज और सरकार के रूप में हम इतने निष्ठुर हो गए हैं कि अपने ही भाइयों और बहनों की पीड़ा हमें दिखती नहीं है, हम उनका एहसास भी नहीं कर पा रहे हैं? क्या हम इतने पत्थर दिल हो गए हैं? और जिनको इस दौरान सकारात्मक खबरों की अपेक्षा है वो फौरन ये चैनल छोड़कर चले जाएं। मत देखो ये डिबेट, ये डिबेट तुम्हारे लिए नहीं है। ये डिबेट मेरे प्रदेश के तेईस करोड़ लोगों के लिए है जिनकी जान पर संकट है, जो मर रहे हैं, जो जूझ रहे हैं, जिनका ना टेस्ट हो रहा है, ना जिनका इलाज हो रहा है, ना जिन्हें ऑक्सीजन मिल रही है, ना उनको आईसीयू बेड मिल रही है। यह डिबेट मैंने उनके लिए की है। जिनको सकारात्मकता चाहिए वो entertainment चैनल देखें, अपने घरों में म्यूजिक लगाकर डांस करो अगर तुम्हें सकारात्मकता चाहिए तो।
मेरे प्रदेश का मेरा भाई बहन, मेरे दोस्त, इस प्रदेश के तेईस करोड़ लोग अगर संकट में हैं तो उनके संकट की हर खबर BHARat Samachar पर दिखाई जाएगी। आईसीयू में तड़प रहे लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, खबर दिखाई जाएगी। टेस्ट नहीं हो रहा है, लोग मर रहे बिना टेस्ट के टेस्ट के रिजल्ट्स नहीं आ रहे, खबर दिखाई जाएगी, डिबेट की जाएगी उस पर। ऑक्सीजन नहीं दे पा रहे हो, खबर दिखाई जाएगी। शमशान घाट पे लाशें जल रही हैं, लोग फूक रहे हैं, रो रहे हैं लोग। उनकी पीड़ा का एहसास करो, उनके दर्द को समझो, जिनकी जिंदगियाँ खराब हो गई, बर्बाद हो गए वो। तुम्हें मनोरंजन चाहिए तो मनोरंजन के पास माध्यम है तुम्हारे पास, लेकिन देश तकलीफ में है, देश पीड़ा में है, हमारे प्रदेश के लोग मर रहे हैं। यह मनोरंजन का वक्त नहीं है, यह एक सकारात्मकता का वक्त नहीं है, यह एक दूसरे की पीड़ा को समझ लेने का वक्त है, उनके दुखों को बांटने का वक्त है। और अपनी नाकामियों को सरकार इस प्रकार छिपाने की कोशिश करती है, सकारात्मक खबरों की अपेक्षा करते हुए। क्या आपने देखा है तड़पते हुए लोगों को? ऑक्सीजन की किल्लत से अपने पिता को मरते हुए लोगों की तकलीफ सुनी है आपने? उन बेटियों का दर्द सुना है जिनके पिता आईसीयू के भीतर मर गए, ऑक्सीजन नहीं मिली। सांस जब घुटती है, पूरी ताकत से जब आप सांस लेते हैं और आपके फेफड़ों में नहीं जाती है, उस वक्त की तकलीफ और वेदना का एहसास वो तुम नहीं कर सकते हो। वो तुम तब करोगे जब वो तुम्हारे साथ बीतेगी, तुम्हारे प्रियजनों के साथ बीतेगी। इसलिए कहता हूँ कि एक समाज के रूप में जागृत बनो, लोगों की तकलीफ के साथ खुद को जोड़ना सीखो। एक बेहतर समाज तभी निर्मित कर पाएँगे हम जहाँ हम एक दूसरे के दुख को बांट सकें। दुख की इस अपार कष्ट में तुम्हें मनोरंजन चाहिए, लानत है तुम्हारे मनोरंजन पे। जब पास पड़ोस के लोग मर रहे हो, इलाज नहीं मिल रहा हो, तुम्हें मनोरंजन चाहिए। ऑक्सीजन सिलेंडर जो कुछ चंद हजार रुपए में मिलने वाली चीजें सत्तर हजार अस्सी हजार में मिल रही हैं। तीन हजार का इंजेक्शन अस्सी हजार में बिक रहा है। खुलेआम ब्लैक मार्केटिंग हो रही है, कोई कुछ बोलने वाला नहीं है, न कोई कुछ कहने वाला है। सरकार के लिए एक आप एक पहले आंकड़ा हुआ करते थे, और आपका दुर्भाग्य और आपका मनोरंजन, आपकी सकारात्मकता अब आपको आंकड़े में भी नहीं आने देती। आप गिने भी नहीं जाओगे, मर जाओगे। शमशान घाट पे लाश फूकने वाले कहते हैं उन्हें याद नहीं कि कितनी लाशों को उन्होंने राख कर दिया।
जहां पैदल चलने के ट्रैक बनाए गए थे गोमती किनारे, वहां आज लाशें जलाई जा रही हैं। वो किसकी लाशें हैं? वो क्या कोई दूसरे देश के नागरिक हैं? कोई दूसरे प्रदेश के लोग हैं? आपके मोहल्ले के लोग हैं, जिनके साथ आप पले हो, बड़े हो, जिनके साथ आपका बचपन बीता है। तुम में इतनी भी संवेदना नहीं है कि तुम उनके दुखों को महसूस कर सको, सरकार की नाकामी पर बात कर सको। इलाज तो दूर की बात है, कोरोना बाद में मारेगा, ऑक्सीजन न होने की वजह से लोग पहले मर रहे हैं, दवाएं हैं नहीं, लोग गहने बेच रहे हैं, घर बेच रहे हैं, जमीन बेच रहे हैं ताकि वो रेमडेसिविर खरीद पाएं, जो ब्लैक मार्केट में पचास हजार से अस्सी हजार का मिल रहा है। गिड़गिड़ा रहे हैं लोग, रो रहे हैं लोग। ऑक्सीजन मिल जाए तो उनके घर पे बैठे व्यक्ति की जान बचे। एक एक सांस का संघर्ष है, आती हुई हर एक सांस जीवन की उम्मीद लेके आती है। उस दुख को समझो, उस पीड़ा को समझो। कोई भी राज्य, कोई भी प्रदेश, कोई भी समाज व्यक्तियों के समूह और उनकी पीड़ा से मिलकर निर्मित होता है। जो लोग, जो समाज, जो व्यक्ति अपने लोगों के दुखों की पीड़ा के साथ खुद को जोड़ नहीं सकते और संकट के इस भीषण वक्त में भी उनको मनोरंजन चाहिए, तो ऐसे लोगों पर लानत ही भेजी जा सकती है। सुनिए कुछ बयान, फिर आज लोगों की तकलीफों के बारे में हम एक डिबेट करेंगे, सरकार की नाकामियों पर भी चर्चा करेंगे और बताएंगे कि इस प्रदेश को जरूरत क्या है, क्यों नहीं मिल रहा ऑक्सीजन, क्यों नहीं टेस्ट हो रहे हैं, क्यों नहीं बेड्स मिल रहे हैं, क्यों आईसीयू नहीं है, क्यों ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, क्यों दवाएं नहीं मिल रही, क्यों रेमडेसिविर नहीं मिल रहा है, कारण इस पर हमें बात करनी है। कुछ बयान सुने।
हम लोग को फोन तुरंत करते हैं और ये लोग कह रहे हैं कि 20 मिनट बस बचा है ऑक्सीजन खत्म होने में, अपने फादर को आप ले जाइए और यहाँ से व्यवस्था करिए अपने फादर को ले जाने की। ऐसे कैसे कर रहे हैं हम लोग?
मेरे पापा को कह रहे हैं कि आईसीयू से निकाल रहे हैं, गैस खत्म हो गया। <coughs> कहाँ से लाए हम गैस? हम लाएंगे गैस? हम कहाँ से लाएंगे गैस?
बाईपेप सपोर्ट पे है, वो नॉर्मल ऑक्सीजन का नहीं सपोर्ट झेल पाएंगी, कहाँ लेके जाए?
उन्होंने कह दिया है कि 20 मिनट 10 मिनट के अंदर अपने हस्बैंड को लेके जाइए, हमारे पास ऑक्सीजन खत्म हो गई है। मैं कहाँ लेके जाऊँ अपने हस्बैंड को?
ये ऑक्सीजन का एक ग्रुप बना हुआ है जिसमें डीएम, एसडीएम, जितने चीफ सेक्रेटरी सारे लोग हैं। किस तरह से हम लोग गिड़गिड़ा रहे हैं ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए। तो हम मैंने कहा अपना सिलेंडर अगर आप ला सकते हैं तो लेकर आइए, नहीं तो मरीज ले जाइए। मैं किसी को मरने तो नहीं दूंगी ना अपने हॉस्पिटल में।
सबसे बड़ी समस्या आ रही है वो ऑक्सीजन सप्लाई को लेके आ रही है। बैकअप अभी अभी हमारे पास अभी एक घंटे का बचा हुआ है।
वो नहीं दिए गैस, अभी एक मरीज के एक सिलेंडर लगा के आए हैं तो आज तो मरीज को हमारी दिक्कत हो जाएगी। आज ये तीनों सिलेंडर खाली हैं।
दस दस सेकंड के इनके बयान, दस दस साल की तकलीफ है इनकी। इनके घर के लोग आईसीयू के भीतर मौजूद हैं और वहां ऑक्सीजन नहीं है। सोचो उस वक्त अगर आपके परिजन वहां होते आईसीयू में और ऑक्सीजन खत्म हो रही होती, डॉक्टर कह रहा होता कि एक घंटे की ऑक्सीजन बची है, तुम किस हालत में होते? सोच कर देखना इस बात। रितु रावत मेरे साथ मौजूद हैं, बीजेपी की प्रवक्ता हैं। Doctor Rama Srivastava, doctor D K Gupta, Suchi Vishwas Congress से हैं और वैभव महेश्वरी आम आदमी पार्टी से। उसके पहले मैं आप सबको सूचना ये देना चाहता हूं कि हमारे state head Virendra Singh ji corona positive.